नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पंच फैमिली के एक और एपिसोड में। दोस्तों, इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट अलग अलग पॉलिसी पे काम कर रही है, जैसे कि आपने सुना होगा Scrappage Policy के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है डीजल गाड़ी और अगर आप रहते हो दिल्ली में, तो ये आपके लिए कहीं से भी सुखद खबर नहीं है दोस्तों, क्योंकि गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव ली है जिसके तहत अगर आपकी 10 साल पुरानी हो चुकी है गाड़ी तो Scrappage Policy के तहत आपको गाड़ी को स्क्रैपेज कंपनी को देना पड़ेगा दोस्तों। अदरवाइज़ आप नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर उसको अदर स्टेट में भी सेल कर सकते हो। और जहां तक बात करें Scrappage Policy के तहत अगर आप गाड़ियों को देते हो, कुछ कंपनी निर्धारित की गई है गवर्नमेंट के द्वारा, आप उनको कॉल करोगे वो आपके घर से गाड़ी पिकअप करके ले जाएंगे। और आप चाहो तो उसकी पूरी सीसीटीवी फुटेज देख सकते हो कि गाड़ियों को उन्होंने कैसे डिसमेंटल किया है। आप चाहो तो पच्चीस रुपये पर केजी के हिसाब से आप कुछ पैसे जनरेट कर सकते हो, अदरवाइज़ आप चाहो तो 25% की आपको बेनिफिट मिल सकती है रोड टैक्स में। तो दोस्तों, जहां तक हम बात करें कि आज ऐसा समय आ गया है कि डीजल गाड़ियों की जो लाइफ है वो 10 साल से ज़्यादा नहीं रही, तो आज के डेट में डीजल गाड़ी लेना मेरे ख्याल से कहीं से भी समझदारी वाली बात नहीं है। क्योंकि मुझसे काफ़ी यूज़र पूछते हैं कि सर हम गाड़ी लेना चाहते हैं लेकिन हम तो मिडिल क्लास हैं, एक बार से ज़्यादा कितना इन्वेस्ट कर पाएंगे, तो क्या हम 15 साल इसको रख सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक साफ-साफ बात बता देना चाहता हूँ, जिस तरह से गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा वर्क कर रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर और Tata Motors इस इनिशिएटिव में उनका साथ दे रही है, तो आप एक चीज़ तो ध्यान में ज़रूर रखो कि अगर हाई पावर के चक्कर में आप डीजल गाड़ी लेते हो तो आगे चल के आपको और भी कुछ अलग सुनने को मिल सकता है। तो इलेक्ट्रिक का इंतज़ार करें।